जैश्रे कृष्णा राधे राधे मैं आज आप लोग को कहिए एक्सरसाइज या जीन क्या बहुत छोटा सा एक प्रोसीजर बताने जारी हूं जो आप घर में कर सकते हैं प्रोसी पैट में लेटे ले बुकान ने हो ठ्रेन में हो वायँ दे मैं एक executing bore time और इसके अपको जैदा समय नहीं देना है पंदरा में आट रोज दीजिए अब आते हैं हम इस चीज के लिए कि क्या exercise करना बहुत जुर्री है हम जिस तरह का आजकर के लिट में हम खाना भी ना खा रहे हैं इसमें कोई शुद्ध शुद्धता की गारंटी नहीं हम बहुत शुद्ध कोई चीज़ ले रहे हों दूसरा ची इस्ट्रेस बहुत ज्यादा है चाया फैमली में कहिए चाय सोसाइटी में कहिए स्ट्रेस भी बहुत ज्यादा है और हम लेते हैं स्ट्रेस कितना भी हम कहें हम नहीं लेते हैं कुछ गटना है हमारे साथ गटती है और हम उस पर सोचते हैं कुछ लोग 5 मिट सोचते हैं कुछ लोग 20-25 मिट सोचते हैं कर कि इडाइप लान और एक्सरसाइस से सारी विमारी सेफ़ा जा सकता है तो पर नृअ को कि मऌने करती रोबती दो है कि मताइबनारे अब फिर आप देखे मद्धिन भी मैं मारी सब्कारा दिला देता है घ pagar चाहता हक्रदा तिखिकन जब तक केर करती क부터 इर नहीं गरताइ आंग जाने में प्रबिन करते गीर जाता है तो यह जो इस तरह के सवाल होते हैं कि क्या इसाइश साइज मा नापने यह मुझ Rocket करते नेज़ में एक्साइज जो है वह हमारी मेway Right आपको एक्सराइज में नामक नियरों कैमिकल है जो हम एक्सराइज करते हैं यह घ्यानत को हमारे शरीम में बढ़ते हैं और यह थी लोता है उड़ा फीन हमको जिसभी तरहार्गा प्रॉब्लम है उससे हुआप ध्याना आते हैं और हमको आराम लगता है इस नीरो केमिकल के बढ़ने से आराम लगता है तो मैं जो आपको आपको एक्सरसाइज बता रही हूँ वह है हर एक्सरसाइज में चाहिए आप कितने भी बड़े जीम में जाते हो सुरी नमश्कार जो है वो कम्प्लीट एक्सरसाइज होता है लेकिन उससे पहले जो आपको करना चाहिए वो मैं आपको बता रही हूँ और वो है आपके जितने ज्वाइन्स है उसको फ्री करें अब ज्वा क्या करना है इसको फ्री करना है तो फ्री करने के लिए को क्या करना है सबसे पहले जो स्टार्ट करेंगे हमेश्रा फिंगर से स्टार्ट करिए बाइद आप फिंगर से नहीं करना आप कहीं और बड़ी पर से स्टार्ट कर दिया तो कोई बात नहीं लेकिन सबसे पहले आप does start करेंगे इफ इस तरह से शरय कणै आपको इस तरह से इमैजिन आपने लडड़ चाहते है कर बेंढता और गर्रों मेरता इस तरह से रहने है मतलबूर होना चाहिए व्यसके दिख्वांति ओर से पीлемह आहिक होना चाहिक है यह एकındघूडी कि ह dew अब यह हम इसको इस तरह से पीछ है कर सकते हैं कि डारेक्शन में फोगा होनी आपका एक डिरेक्शन में मुझा होता है नभी कि दरेक्शन से depressed बॉसके ज़ो है मुस्थी दूस्रे है से करने हैं यहीं कर रहे थे अब हम सको ऐसे कर लिए यह सुआ हे यहां है कि यह मार में इसको ऐसे कियाना करम तो अब हम क्या करेंगे इसको यह अब इसको उपर ले जा लेते हैं उपर से आए नीची यह उपर यह नीची यह सब करते समय इजी दियान रखना है जो धीरे दीरे प्रैक्टिस से आएगा आपको पता चला आप ऐसे कर रहे हैं शरीर को इदर उदर रूस छोड़ दिया है इस तरह से बर ऐसे तो यह आपको इफेक्ट नहीं करेंगा हमेशा अपना बैठे कर दांग जबाद और सबसे बड़ी एक्सरसाइज होता है जमीन में बैठना आप खाना खाने की यादत यदि जमीन में बैठके कर लेंगे तो बहुत उच्छा होगा मैं हमेशा खाना जमीन मे बहुत देखने होंगे आप ड्राइंग रूम में बैठते जमीन में वे-दह वहत अच्छी आदत होती है रह को छमीन में बैठने की आदत गर् सतिका यह कुछ हम नường करें भी और फिर यह हो तो हुछ है और न मतलब यह है कि आपके कि आनी जैन मोह हम बोम रहे ciao थोड़ा कुर्सी तक आपको करना है ज्यादा नहीं आप पाज गिंदी नहीं कर पाते हैं शुरु शुरु में सिर्फ एक गिंदी करिए यह आपका हुआ कुकि मैं इसे कुर्सी में बैठीं तो थोड़ा मेरे को यहाथ ही लाने में तकलीप जा रहा है अपको भी ऐसे ही करना है यह बैठे बिठे करना है मैं शायद लवन्त वास की उसके बास से मैं कुछ योगा या कई एक्सरसाइज में करते आ रहे हूं मैं गरम पारी में इबू पीती थी उस समय में तो वो सब का असर है कि मेरी बॉड़ी वे फिट है मैं लोग मुझे कहते हैं कि मैं जिस एज की मुझे दिखती नहीं तो उसका मुझे लगता है कि सबसे पहला कारमशारी एक्सरसाइज हो गए गरम पारी में जो मैं निगू पीती थी यह है मैं टमाट लिए उसको काटे नमक डाले और एक हिस्से को एक लैस्टी के साथ दूसरे हिस्से को दूसरी लेट थीक रहता तो शाद जो मेरा पेट काफी अंदर है उसका भी कारण वह भी हो सकता है और मैं जो सूस्तियों मुझे लगता एक्सरसाइज और गरम पारी में यह दो चीज स अप इसको शुरू में करेंगी तो कोशेश करें एकः बार करने के सब तरब का और यह एक पर और यह द्राइक्षन का एंक इक बार इकषन समय घ्लंक शूरू में जब कि इस तरह के इसको भी पांच बार करिए अब धीरे से आप अपने घर्दम को इभर पूरा ऐसा हिला दीजिए कि मुझे इस तरह से मैं दसकार कर लेती हूं तो मेरा वुच चल रहा था आप एक ही वाहा करी फिर इस तरह से किये डिरेक्शन आपका जो होगा एंटि-डिरेक्शन हो जाएब और यह होगे आपका डायरेक्शन एंटि-डरेक्शन अब आता है कि एपकूर जो बड्या की मू इसको इस direction में एक, दो, तीन, चार, पाच्छे, साता गुछ, पिर यह एंटी direction में आखे आपकी नहीं खुलना चाहिए और वहली में दबाओ बिल्कुल नहीं देना कि आप में आप दबाओ दे रहें यहोग्या एंटी direction direction अभी स्थाब्सुते हैं अभी तो एकुछ ऐसा यह जो जो अकिति आन्म लिए तो आपको यह सब को थोड़ी क्ले किसी डायेक्शन में जो फेस्वाल लोग करते हैं नुट से उसको आराम मिलता है उसको एक सरसाइज है यह पांगे इतने part का मैंने बता है आपको गदन का हाथ कि वनले पिर पिर गए कि अब फिंगर कर था चुकिया सब्सक्राइब इस फो बिया करने डारेक्शन अब कर सकते हैं विगार करनें धरेच्वार मिलाइब यह जो भी है उनको यह लगे कि ऐसा नहीं को इस ब्रॉपर यूनिफर्म में सब चीज करना है यह हुआ हमारा एक्सरसाइब कि दीज अधिन आपका टैदी का वेया खूर्साइब तो आपको यह क्या है अजिए व्युप्राम सब्सक्राइब करना इस तरह से कि कुर्सी में आगे और भीकूर पहले आप लोग इसकी प्रैक्टिस कर लिए आपको जितमें भी तरह का बॉड़ी पेंड है आपको इससे आराम लेगा तो यह आपका हो गया पैर कभी एक्सरसाइड अब थोड़ा और आगे बढ़ेंगे तो हमको क्या करना है एक बार इस तरह से जुट लिए लेकिन हमारा बाड़ी पार्ट बस स्ट्रेट रहना चाहिए आप इसको दिल्कुल ज्यादा स्ट्रेस नहीं देना जितना जूख सकते हैं जूख सकते हैं अपना ही जूखी लिए लिजे एक दो पीछे भी आजाए एक लोग सामने भी आ जाते हैं कि आप इस तरह से चारों तरफ में जूख के आप इसको भी कर लेजिए अब होता है कि हम इसमें बैट जैनी पर बैठे एक कि खड़े हो गए दो यह वाला भी आप करिए पांज बार अब है थोड़ा सा अब यह जो पैर है ऐसे एक दो एक दो यह जो आपका पैर है यह आपका बिल्कुल इस कॉर्शन को टच होने लग जाए तो समझ जाना आप आपकी बोड़ी फ्री हो गई है फिर यह लिए एक सिर्फ आप इतना ही करके देखिए आप देखोंगे को आपी आराम सा रख रहा है बस अब इतना ही है मेरे खासे आप जब स्टार्ट करेंगे तो यह ज्यादा से ज्यादा अद्धा सिया पंदरा प्याट का एक्सरसाइज है वह उम्मीद करती है कि जबी मेरा वीडियो दे लिखते हैं वह इस चीज को जरूर करेंगे इसमें वह सी चीजे चूटी है और सब चीज एक वीडियो में तो संभा नहीं है मैं इससे रिलेटेड वीडियो भी लाओंगी मैं आपको प्रापर ड्रेस में यह सब लिके तीरे दीरे नल्याट